ओम स्यंति हम सभी उस महान अलोकिक पिता की संतान है जिसने अपनी गहन तपस्या के वल से सर्व प्रथम संपून इस्थिती को प्राप्त किया जो कर्मातीत हुए, सर्व उन्संपन हुए, सर्व सक्तियों से भरबूर हुए सदा उपराम हुए, अना सक्त हुए, नस्टो मोहा हुए और इसलिए सदा के लिए भगवान के साथी बन गए और उनके महनकारिये में संपून योगदान करने लगे वो अब भी अव्यक्त रूप में भी सिव बाबा के मध्यम हैं, जिनके द्वारा हमारे परमपीता इस्टरश्टी को परिवर्तन करने का सभी आत्माओं को सकास देने का सभी भगतों की मनों कामनाएं पूर्ण करने का अपना दिव्यकर्तव कर रहे हैं बाप दादा ने मात पिटा के रूप में हम सब की बहुत पालना की और सभी को सिखाया के तुम भी सब की पालना कैसे करो जिस मनुस में दूसरों की पालना करने के संसकार हैं ये उसके राजाई लक्षन हैं और वही व्यक्ति राजपद को प्राप्त करेगी ऐसी आत्माएं, जो दूसरों का बहुत ध्यान रखती हैं, जो दूसरों को सुख देती हैं, जो दूसरों के दुख हरती हैं, जो बहुत रहम दिल हैं, वही राजाई पद के अधिकारी बनते हैं, हम भी. अपने मात पिता को फॉलो करके सब की पालना करें, जैसे ब्रह्मा बाबा ने मात पिता बन कर सब की पालना की, इस्थूल भी की, सुक्स्म भी की, दोनों ही पालना का परम्हत्व है, संसार में भी, व्यवारिक तोर पर भी, कोई हमारे पास आता है, हम उसकी किस तरह खातरी क ठीक ऐसे ही, अलोकिक रूप से भी कोई हमारे द्वार पर स्यंति लेने आए, हमें उसे स्यंति देना आना चाहिए, कोई विग्नों के कारण हमारे द्वार पर आए, विग्णों से गिरा हुआ हमारे पास आए हम विग्ण विनासक बन कर उसके विग्णों को नस्त भी करें और उसको विधी भी बता सकें सबसे वड़ी पालना हमारे stress vibrations ही होते हैं कोई बहुत दुखी व्यक्ती हमारे पास आजाए और हमारे चेहरे को देखकर हमारे vibrations को देखकर हमारे दो सब्द सुनकर दुखों से तनाव से मुक्त हो जाए तो ये उसकी बहुत ही स्रेष्ट पालना होती है तो हम अन्यात्माओं की पालना करने के लिए स्वयम को पवितरता, स्यानती, सुक, शक्ती, खुसी इन सभी खजानों से वरपूर करें जितने हम खुस रहेंगे जितने हम तनाव मुक्त रहेंगे जितने हम योग युक्त रहेंगे जितने हम ज्यान के श्रेष्चिंतन में रहेंगे स्वमान में रहेंगे एसरीरी होने का अभ्यास करते रहेंगे सुब बावनाओं से भरपूर होंगे तो हमारे द्वारा सर्वात्माओं की सहज ही पालना होती रहेंगी तो सभी जो भगवान के बच्चे हैं जिने संसार को दुखों से मुक्त करना है वो याद करें, बावा ने कह दिया है जब तक तुमने सभी आत्माओं को दुखों से मुक्त नहीं किया तुम घर वापिस नहीं जा सकोगे बहुत बड़ा कारी बावा ने हमको दिया है और हमें सर्वात्माओं की पालना करके बाबा के इस कारिये को संबंद करना है तो आज सारा दिन हम बहुत अच्छा भ्यास करेंगे मैं भी मातपिता की तरहे मास्टर पालन करता हूँ मुझे भी अपने स्रेश्ट वाइब्रेशन्स देखकर सभी की पालना करनी है मैं पूर्वज हूँ पूर्वज आत्माओं कोई सब की पालना करनी होती है ये दोस्वमान सारे दिन याद रखेंगे और अभ्यास करेंगे बाबा का वर्दानी हाथ मेरे सिर पर है हर घंटे में एक बार बाबा की दृष्टी प्राप्त करेंगे उसके वर्दानी हाथ का सिर पर होने का अनुभव करेंगे और स्वयम को इस्वरी वाइब्रेशन्स से निरंतर भरपूर करते रहेंगे तो आई आज का दिन परमात्म वाइब्रेशन्स में व्यतीत करें ओम स्यांति